Hi friends, welcome back to our channel. मैं हूं shweta singh। आप सब कैसे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। थोड़ा सा कोल्ड हुआ है मुझे, इसलिए मैं आज जो ब्लॉग शेयर कर रही हूँ वो शाम से कर रही हूँ, क्योंकि सुबह में मैंने कुछ ऐसा किया नहीं था और कुछ शूट करने का मन भी नहीं था, बस जैसे नॉर्मल रूटीन रहता है वही था। तो अभी शाम का टाइम है और मैं आ, शाम का जो काम होता है वो करूँगी। तो अभी से मैं ब्लॉगिंग स्टार्ट कर रही हूँ, इस ब्लॉग को देखिएगा। और इसमें मैं शेयर करने वाली हूँ मसूर दाल की रेसिपी, जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल है और बहुत टेस्टी होती है। रोज़ रोज़ हम लोग सिंपल दाल खा के उब जाते हैं ना, तो कभी इसको भी ट्राई करिएगा, ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। साथ में मैं इसके बनाऊंगी एक सूखी सब्जी आलू परवल की, लेकिन आप इस रेसिपी के साथ में जो मसूर दाल की रेसिपी है ना, इसके साथ में कोई भी सूखी सब्जी खा सकते हैं, या फिर जैसे बैगन का तवा फ्राई होता है वो बना सकते हैं। आप जिस चीज़ का भी तवा फ्राई बनाना चाहे वो बनाइए। अगर आप सब्जी नहीं भी बनाना चाहेंगे ना, तो बिना सब्जी के भी ये दाल बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसे आप रोटी के साथ में, पराठों के साथ में या राइस के साथ में खा सकते हैं। बनाने में सिंपल है, खाने में बहुत टेस्टी है। जैसे हम लोग दाल मखनी वगैरह खाते हैं ना, उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा पसंद आता है सबको, तो इसका भी टेस्ट वैसे ही मिलता जुलता है। तो इस वीडियो में इस रेसिपी को देखिएगा। अगर आप बनाते होंगे तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप भी इसी तरीके से बनाते हैं। अगर आप नहीं बनाते होंगे तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। उसके बाद आप मुझे इसका फीडबैक दीजिएगा कि आपको अच्छा लगा या नहीं। तो चलिए अपना ब्लॉग स्टार्ट करते हैं।
तो अभी मैं आ गई हूँ किचन में और यहाँ पे मैं मार्केट से सब्ज़ी लेके आई थी, वो रखी हुई है। बाद में इसे मैं पॉलीथीन से बाहर करूँगी और जो क्लीन करना रहेगा वो करके फिर फ्रिज में रखूँगी। दूसरी साइड मैंने गैस पे रखा है घी बनने के लिए। तो ये मक्खन मैंने निकाल के रखा था और अभी मैं रख दी हूँ गैस पे ताकि घी भी बन के तैयार हो जाए, क्योंकि मेरे घर पे बाहर का घी नहीं पसंद करते हैं सब लोग। जो घर पे बनाया हुआ घी रहता है वही खाना पसंद करते हैं। तो मैंने घी बनाने के लिए रख दिया है। और उसके बाद मैं यहाँ पे बना रही हूँ चाय, क्योंकि अभी हस्बैंड मेरे ऑफिस से आए हैं तो उनके लिए चाय बनाऊँगी। तो एक साइड मेरी चाय भी बन रही है, दूसरी साइड मेरा घी भी बन रहा है और जो शाम के खाने की तैयारी है वो सब भी मैं स्टार्ट कर दूँगी।
तो सब चीज़ें साथ में ही शुरू हैं। तो चलिए देखते हैं फटाफट मैं कैसे सब कुछ मैनेज करती हूँ। यहाँ पे मैंने चावल भिगा दिया है, आधे से एक घंटे पहले मैं भिगा के छोड़ देती हूँ जब मुझे बनाना होता है। दूसरे साइड मैंने मसूर की दाल को भी भिगा दिया है, तो ये आधे एक घंटे पहले ही मैंने भिगा दिया था। चाय मेरी बन गई थी तो मैं चाय दे दूँगी। ये दोबारा चाय बनी है क्योंकि ये जब ऑफिस से नहीं आए थे उसके पहले ही सब लोग चाय पी लिए थे।
दो तुम भी खा लो तुम्हारे लिए भी है।
अच्छा मेरे लिए रखा है
हाँ।
इतना ज़्यादा।
मैं चाय लेके आई ना तो प्लेट में थोड़ा सा नमकीन रखा हुआ था, तो ये लोग बोल रहे थे कि ये मेरे लिए रखा है, तो वही हम लोग हंस रहे थे, सब लोग चिढ़ा रहे थे। मैं बोली हाँ इतना ज़्यादा मेरे लिए रखा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये घी हमारा काफ़ी बन चुका है, मतलब थोड़ी देर और पकाऊंगी। वैसे तो ये लगभग तैयार हो चुका है, लेकिन थोड़ा सा और पकाना है इसे। और उसके बाद जब ये थोड़ा सा नॉर्मल होगा फिर मैं अलग कर दूँगी छान के। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आलू परवल की सब्ज़ी भी मैंने काट के रख दी है, चावल को मैंने सेट कर दिया है और ये मसूर की दाल भी ना काफ़ी अच्छे से फूल चुकी है। तो सबसे पहले मैं कुकर में दाल को डाल दूँगी और जितना पानी मुझे चाहिए उतना मैंने डाल दिया है। उसके बाद मैं हींग डालूँगी, हल्दी डालूँगी और स्वाद के अनुसार नमक डालूँगी। और उसके बाद इसका ढक्कन लगा के हम तीन से चार प्रेशर आने तक कुक करेंगे। जैसे हम लोग तूर की दाल बनाते हैं ना, अरहर की दाल, बिल्कुल वैसे ही जैसे तुअर दाल बनती है वैसे ही इसे बनाना है। और दूसरी साइड मैंने कढ़ाई रखी है, उसमें मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी और उसके बाद जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो उसमें मैं थोड़ा सा लहसुन कटा हुआ और हरी मिर्च डाल के थोड़ा सा भूनूंगी। उसके बाद जो मैंने आलू परवल काट के रखा है वो डाल दूँगी। और बस जैसे सूखी सब्जी बनती है ना वैसे ही बनाना है। तो ये दोनों चीज़ मैं एक साथ में कर लूँगी। इस दाल के साथ में ना कोई सूखी सब्जी ही अच्छी लगती है। आप चाहें तो आलू की भुजिया जैसे आलू की सूखी सब्जी बना सकते हैं या फिर बैगन की बना सकते हैं, या तो फिर जो बैगन का जो कलौंजी बनता है ना वो बना सकते हैं। जो भी आप सूखी सब्जी पसंद करते हो या तवा फ्राई वगैरह बनाना वो बना सकते हैं। इसके साथ में ना उसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। तो अभी मैं इसमें हल्दी डाल दूँगी और ढक ढक के थोड़ी देर पकाऊंगी। उसके बाद इसमें थोड़ा सा काली मिर्च और लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, बाद में नमक भी डाल देंगे। तो ये सब्जी की रेसिपी तो कॉमन है क्योंकि आलू परवल की सूखी सब्जी ऐसे ही बनाते हैं ज़्यादातर लोग, और बहुत से लोग थोड़ा सा प्याज डाल के बनाते हैं। मैं प्याज नहीं डाल रही थी, मैं ऐसे ही बना रही हूँ। दूसरे साइड जो मैंने दाल रखा है उसमें भी प्रेशर आ चुका है, तो तीन से चार प्रेशर आने के बाद मैं बंद कर दूँगी। और यहाँ पे मैं ना काढ़ा बना रही हूँ।
जो अर्जुन की छाल होती है ना, उसकी चाय, मतलब अर्जुन की चाय भी बोल सकते हैं इसे। तो अक्सर शाम में मैं बनाती हूँ इनके लिए और अपने लिए भी, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल के लिए ये बहुत अच्छा होता है। तो आप इसे पी सकते हैं, आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा शहद डाल के पी सकते हैं, नहीं तो नॉर्मल भी। हालांकि इनको मैं ऐसे ही दे, देती हूँ। यहाँ पे मैंने दो कप पानी रखा था और उसमें एक चम्मच अर्जुन का जो पाउडर आता है छाल का, वो डाला है। इसे थोड़ी देर तक पकाया है और अब मैंने छान लिया है। तो इनके लिए मैं लेके जाऊंगी टेरेस पे, क्योंकि शाम के टाइम पे ये ऑफिस से आए, चाय वगैरह पी लिए। उसके बाद ये आ गए थे अपने पौधों के लिए, जैसे होता है ना उनमें जो खाद वगैरह डालते हैं, फिर उसमें कुछ दवा वगैरह भी ये डालते हैं लिक्विड पानी में मिला के, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगी। तो ये अपना काम कर रहे थे और ऊपर आंटी बैठी थी, तो बस मैं भी आ गई इनके लिए लेके अर्जुन की चाय या काढ़ा भी बोल सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है हमारे प्लांट्स जो ऊपर लगाए गए हैं, जिनका केयर ये बहुत अच्छे से करते हैं। और आप देख सकते हैं कि इसमें कितने अच्छे अच्छे फ्लावर्स आते हैं, आपने मेरे ब्लॉग में देखा होगा। और इस टाइम पे ये व्यू बहुत अच्छा लग रहा था, तो मैंने थोड़ा रिकॉर्ड कर लिया है। और बस ये जब भी ऑफिस से आते हैं ना तो थोड़ा सा रहते हैं घर पे, चाय वगैरह पीते हैं, उसके बाद ये ऊपर आ जाते हैं। तो सब कुछ यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो इसमें लिक्विड डालते हैं ना, कोई दवा है वो बना रहे थे, तो बताए कि शायद 25 लीटर पानी में इसे दो ढक्कन डाला जाता है। ये है वो दवा जिस जो प्लांट्स के लिए ये डालते हैं और काफ़ी अच्छी होती है। और इसके बारे में ये कुछ एक्सप्लेन भी कर रहे थे, लेकिन ना जो ये पाइप से पानी आ रहा है ना, मोटर भी यहीं पे लगी हुई है, तो उसकी आवाज़ इतनी ज़्यादा थी ना कि इन्होंने जो बताया वो अच्छे से नहीं रिकॉर्ड हुआ, इसलिए मुझे म्यूट करना पड़ा। और यहाँ पे ये मेरे टेरेस से कुछ हाईवे का व्यू इस तरीके से है। और अब मैं आ गई हूँ नीचे और ये दाल हमारी बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है। तो चलिए अभी इसमें तड़का लगाते हैं। तो अब मैं गैस पे रखूँगी कढ़ाई और उसके बाद इसमें डाल देंगे तेल। यहाँ पे ये जो छोटा सा चम्मच आप देख रहे हैं ना, ज़्यादातर तेल के लिए मैं यही यूज़ करती हूँ। तो तेल गरम हो जाएगा तो उसमें मैं डाल दूँगी जीरा। दाल बनाते समय मैंने हींग डाल दिया था पहले ही, और जीरा जब थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा ना तो उसमें मैं डाल दूँगी बारीक कटी हुई प्याज। आप चाहें तो प्याज का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन इसमें आप बारीक चॉप करके डालेंगे ना वो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो यहाँ पे मैंने कटी हुई प्याज इसमें डाल दी है। प्याज को अच्छे से भून लेंगे।
और ताकि प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो जाए और थोड़ा सा इसका कलर आप देख सकते हैं चेंज हो चुका है। तो बस इसी तरीके से इसे भून लेना है। अब मैं इसमें डालूँगी अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। एक से डेढ़ चम्मच के लगभग वो डालेंगे। उसके बाद इसे थोड़ा सा भूनेंगे ताकि अदरक लहसुन भी अच्छे से भुन जाए। फ्रेंड्स, यहाँ पे प्याज को ना थोड़ा सा मैंने ब्राउन किया है, इससे दाल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अदरक लहसुन भी मैंने अच्छे से भून लिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर। एक बड़ा टमाटर था जिसे मैंने चॉपर में डाल के अच्छे से चॉप कर लिया है। टमाटर डालने के बाद थोड़ी देर भूनेंगे ताकि ये सब अच्छे से मिक्स हो जाए और इसमें कोई भी कच्चापन न रहे। उसके बाद हम इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे और बस ये आप देख सकते हैं, ये प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक जो सब मैंने डाला था ना वो काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। तो अब मैं इसमें मसाले ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच डाला है धनिया पाउडर और आधा चम्मच के लगभग है गरम मसाला, आधा चम्मच गरम मसाला है छोटे चम्मच से ही। और अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, आपके टेस्ट के हिसाब से है, नहीं भी डालेंगे तो कोई बात नहीं। उसके बाद मैंने थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाला है, इसे अच्छे से भून लेंगे। मसाले बिल्कुल सूखे हैं तो थोड़ी देर धीमी आंच पे भूनना है। उसके बाद मैं इसमें हरी धनिया काट के डाल दूँगी और थोड़ा सा इसे भूनेंगे। और उसके बाद जो मैंने दाल बना के रखी थी ना वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो ये हमारी मसूर की दाल तैयार हो जाएगी। और अब मैं ये दाल इसमें डाल दे रही हूँ। फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप चने की दाल बना सकते हैं, मसूर की दाल बना सकते हैं और उड़द की जो दाल बनती है ना वो भी आप बना सकते हैं, बहुत टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे दाल को मैंने इसमें डाल दिया है। अब थोड़ा सा इसे हम पका लेंगे ताकि मसालों का फ्लेवर इसमें अच्छे से आ जाए। और थोड़ी देर बाद आप देख सकते हैं दाल में मेरे बॉयल आना शुरू हो चुका है। फ़िलहाल ये दाल अभी पूरी कंप्लीट नहीं हुई है, इसमें एक और तड़का लगाना बाकी है। तो थोड़ी देर इसे हम पका लेंगे ताकि इसमें बॉयल अच्छे से आ जाए। और ये आप देख रहे हैं कि इसमें बॉयल आना शुरू हो चुका है और ये दाल की खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है। और तब ये दाल हमारी बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ढक के रख देंगे साइड में। और फिर उसके बाद मैं गैस पे एक छोटा सा फ्राइंग पैन रखूँगी। उसमें मैंने एक से डेढ़ चम्मच के लगभग डाला है देसी घी। घी को गरम करेंगे और जब घी हमारा गरम हो जाएगा तो उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी बारीक कटा हुआ लहसुन।
तो यहाँ पे मैं ना एक से डेढ़ चम्मच के लगभग बारीक कटा हुआ लहसुन और उसमें थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल के मैंने काट ली थी, वो मैं इसमें डालूँगी और घी में इसे अच्छे से फ्राई करना है ताकि जो लहसुन का कलर है ना वो ब्राउन हो जाए। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल ऐसा ही। तो बस अब मैं गैस को बंद कर दूँगी और अपनी जो दाल बना के रखी है ना उसमें मैं इसका तड़का लगा दूँगी। और ये पैन जो है ना इसमें मैं ऐसे डाल के इसे तुरंत कवर कर दूँगी। पाँच मिनट बाद इसका ढक्कन हटा के तब सर्व करेंगे। इससे क्या होता है ना, इसके अंदर बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाती है। और यहाँ दूसरी साइड ना मैं फटाफट से रोटी बना रही हूँ। रोटी आज मैं उसी स्टाइल से बना रही हूँ। इसके पहले मैंने जो बनाया था ना मलाई दो प्याजा, उसके साथ में जो मैंने रोटी बनाई थी ना, इस रोटी की रेसिपी मैंने उसमें डाली है। ये आटा मैंने कैसे गूँथा है, तो इस तरीके से रोटी बनाओ इस दाल के साथ में ना बहुत टेस्टी लगती है। फ्रेंड्स अगर आप नहीं देखे होंगे तो मेरे इसके पहले वाला ब्लॉग देखिएगा, तो उसमें वो रेसिपी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो अभी मैं फटाफट से रोटी भी सेक लूँगी और ये रोटी इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है ना, काफ़ी फ्लेवर है इसमें। तो अगर आप कहेंगे तो दोबारा फिर से मैं किसी वीडियो में ये रेसिपी फिर से शेयर करूँगी। तो बिल्कुल बन के ये रोटी भी हमारी अच्छे से तैयार हो चुकी है। तो इसी तरीके से हम और भी रोटी बनाएंगे और रोटी बनने के बाद ना इसमें थोड़ा सा घी लगाएंगे और उसके बाद इसे खाइए, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसमें गार्लिक का फ्लेवर है और मैंने कलौंजी डाला है, यानी कि मंगरेल, उसका फ्लेवर है और इसमें मैंने गूँथते समय थोड़ा सा दही भी डाला है। तो इससे ना ये बहुत टेस्टी रोटी बनती है। इसे आप किसी भी सब्जी के साथ में खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और ये जो मसूर की दाल है ना उसके साथ तो इसका स्वाद काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो रोटी बन चुकी थी, खाना बिल्कुल रेडी था। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले शौर्या का प्लेट लगा दे रही हूँ, क्योंकि अ, सबसे पहले उसको ही देती हूँ, उसको भूख लगी रहती है, तो उसका प्लेट मैं रेडी कर दूँगी, उसके बाद उसको दे देती हूँ। चलिए देखते हैं उसका क्या एक्सप्रेशन होता है, क्योंकि आज ये जो दाल बनाई है ये ना शौर्या को, सानिया को, शेफाली को, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो देखते हैं अभी रिएक्शन क्या आता है शौर्या का, उसको कैसा लगता है। और हालांकि ये दाल तो सबकी फेवरेट है, मेरे घर में ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो फ़िलहाल शौर्य के लिए मैं लेके जा रही हूँ और उससे पूछूंगी कि उसको ये कैसा लगा, क्योंकि जब भी, भी ये दाल और रोटी इस तरीके से मैं बनाती हूँ ना तो वो बोलता है मम्मा ये बिल्कुल ढाबे वाला खाना लग रहा है। और कभी उसको ये खाने का मन होता है ना तो बोलता है नहीं आप ढाबे वाला खाना बनाओ ना। पता नहीं क्या उसको है कि उसको ये जो है ये मतलब तरीका और ये खाने का टेस्ट बिल्कुल ढाबे वाला ही लगता है। तो अभी देखते हैं उसका रिएक्शन।
<laughs> उसको बहुत अच्छा लगा। तो बस इस तरीके से मैंने बनाया है और सबको बहुत पसंद आया। तो ये था मेरा एक छोटा सा ब्लॉग। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and take care, thanks for watching. और रेसिपी को ट्राई करके मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूँगी कि कुछ और भी रेसिपी आप सबके साथ शेयर करूँ। Good night.